जय हिंद दोस्तों। दोस्तों आज हम एक एंटीबायोटिक क्रीम के बारे में सीखने वाले हैं, जिसे हम इसके मूल Composition नेम fusidic एसिड के नाम से जानते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, आज हम fusidic एसिड के बारे में सीख रहे हैं। यह जो fusidic acid cream है, यह ज़्यादातर क्रीम फॉर्मेट में आपको 2% वेट बाई वेट के स्ट्रेंथ में और साथ ही साथ 1% वेट बाई वेट के स्ट्रेंथ में अवेलेबल होता है। बट सबसे ज़्यादा जो 2% वाली fusidic एसिड है वह प्रयोग में लिया जाता है। यह जो fusidic acid cream है, यह तो आपका दवा का मूल नाम है। अगर हम इसके कुछ पॉपुलर ब्रांड नेम्स की बात करें जो कि क्रीम फॉर्मेट में इजीली आपको मेडिकल स्टोर पर मिल जाती है, तो उसमें सबसे पॉपुलर आपका fucidin cream, Fudic cream, Futop cream और इसके अलावा फ्यूसी बेस्ट क्रीम है। तो ये तीन चार इसके पॉपुलर ब्रांड्स हैं। बट जो fucidin और फ्यूसी बेस्ट वगैरह है वो बहुत ज़्यादा पॉपुलर है, या फिर आप इसके इसके मूल नाम fusidic एसिड के नाम से भी परचेज करके प्रयोग में ले सकते हैं। तो अब हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि यह जो fusidic acid cream है इसका किस किस कंडीशंस को ठीक करने के लिए प्रयोग में लिया जाता है। तो सबसे पहले यह तो आपका एक क्रीम फॉर्मेट में है, तो इसका प्रयोग सिर्फ और सिर्फ टॉपिकल यूज के लिए ही किया जाता है, मतलब इन कभी भी इंटरनल ऑर्गन्स के लिए प्रयोग में नहीं लिया जाता है। और जैसा कि वीडियो के शुरू में हमने जाना कि यह जो fusidic एसिड है यह आपका एक एंटीबायोटिक क्रीम है, तो इसका प्रयोग आपको स्किन पे होने वाले तरह तरह के जो बैक्टीरियल इन्फेक्शंस है उसको कंट्रोल करने के लिए प्रयोग में लिया जाता है। अगर हम स्किन पे होने वाले कुछ बैक्टीरियल इन्फेक्शंस की बात करें, जिसमें आपको इम्पेटिगो हो सकता है, डर्मेटाइटिस हो सकता है, इसके अलावा स्किन की और कैसी कंडीशन जिसमें स्किन बैक्टीरियल स्किन इन्फेक्शन की समस्या हो रही है, या फिर व्यक्ति को कई बार लाल लाल दाने वगैरह दिख रहे हैं, या फिर कोई एलर्जी सिम्टम्स भी दिख रहे हैं, तो उसमें भी डॉक्टर्स रिकमेंड कर देते हैं। बट सबसे ज़्यादा इसको जो बैक्टीरियल स्किन इन्फेक्शंस होते हैं उसको कंट्रोल करने के लिए प्रयोग में लिया जाता है। समटाइम्स इसका प्रयोग आपको वाउंड के ट्रीटमेंट में, मतलब छोटे मोटे अगर वाउंड हो गए हैं व्यक्ति को तो उसको भी कंट्रोल करने के लिए, या फिर अगर स्किन छिल उल गए हैं किसी चीज़ से और वहाँ पे अगर कोई आ, मतलब बैक्टीरिया का ग्रोथ वगैरह हो रहा है तो उसको भी ठीक करने के लिए इस क्रीम को टॉपिकली यूज में लिया जाता है। तो अगर हम ओवरऑल समझें तो यदि कोई व्यक्ति जिसके स्किन पे बैक्टीरिया के वजह से इन्फेक्शंस हो रहा है, या फिर हम यूँ कहें बैक्टीरियल स्किन इन्फेक्शंस हो रहा है, तो उस इन्फेक्शंस को कंट्रोल करने के लिए यह जो fusidic acid cream है यह टॉपिकली यूज में लिया जाता है।
अब हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि यह जो fusidic acid cream है इसको अप्लाई कैसे करना है। तो सबसे पहले आप जो इन्फेक्टेड एरिया है उस एरिया को आप अच्छे से वॉश कर लें, क्लीन कर लें और उसके बाद आप इस fusidic acid cream को दिन में दो से तीन बार आप इन्फेक्टेड स्थान पे हल्के हाथों से लगाएं तो तीन से चार दिनों में आपको बेहतरीन रिजल्ट देखने को मिलेगा। और वीडियो के आगे हम इस fusidic acid cream के अगर साइड इफ़ेक्ट्स की बात करते हैं तो वैसे तो यह टॉपिकल यूज के लिए प्रयोग में लिया जाता है तो इसके ज़्यादातर साइड इफ़ेक्ट्स नहीं देखे गए हैं, बट फिर भी अगर आपको कोई साइड इफ़ेक्ट्स देखने को मिलता है तो हो सकता है थोड़ा आपने जिस स्थान पे इस क्रीम को लगाया है वहाँ पे आपको थोड़ी एलर्जी सिम्टम्स जैसे रेडनेस, स्वेलिंग, इचिंग वगैरह देखने को मिल सकता है और इसके अलावा थोड़ी बर्निंग सेंसेशन जैसा फील हो सकता है। तो ये सब इसके कॉमन साइड इफेक्ट्स है। अगर ऐसा कोई साइड इफेक्ट्स देखने को मिलता है तो एक बार आप अपने डॉक्टर से ज़रूर संपर्क करें। और वीडियो के लास्ट में अगर हम इस fusidic acid cream के सेफ्टी एडवाइस और प्रिकॉशंस की बात करें तो प्रिकॉशंस में मैं यही बताऊंगा कि आप इसका प्रयोग खुद से ना करें। वैसे आप कर सकते हैं बच्चों के लिए, बुजुर्ग के लिए, साथ साथ यह हर एक एज ग्रुप के लिए सेफ एंटीबायोटिक है तो इजीली प्रयोग में दिया जा सकता है। बट फिर भी आप कभी भी इंटरनल ऑर्गन्स के लिए या फिर आपको किसी और टाइप की समस्या है तो उसके लिए या फिर जो न्यू बॉर्न बेबीज है उन सब में कभी भी आप खुद से प्रयोग में ना लें। अगर डॉक्टर का प्रिस्क्रिप्शन आता है तब जा कर के आप प्रयोग में ले सकते हैं। तो आई होप दोस्तों मैंने आपको संपूर्ण जानकारी दिया हो इस fusidic acid cream के बारे में। तो मिलता हूँ अब आपसे अगले वीडियो में किसी अगले टॉपिक के साथ।